अगर आप भी सफलता की सीड़ी का पहला कदम चढ़ना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही मोटिवेशनल कहानिया आपको मिलती रहेंगे आज का जो कहानी है परिस्तितियों को दोस्त देना कुछ लोग हमेशा परिस्तितियों को ही दोस्त देते हैं यह एक ऐसा स्टोरी है जिसे सुनकर आपकी आँखे खुल सकती है इस कहानी को चलिए जल्दी से जल्दी सुरू करते हैं काफी समय पहली की बात हैं दोस्तों एक आदमी रेगिस्तान में फस गया था वह मन ही मन अपने आपको बोल रहा था कि यह कितनी अच्छी और सुन्दर जगह है अगर यहाँ पर पानी होता तो यहाँ पर कितने अच्छे अच्छे पेड उग रहे होतें और यहाँ पर कितने लोग घुमने आना चाहते होंगे मतलब ब्लेम कर रहा है कि यह होता तो वो होता और वो होता तो साइथ ऐसा होता उपर वाला देख रहा था अब उस इनसान ने सोचा यहाँ पर पानी नहीं दिख रहा है उसको थोड़ी देर आगे जाने के बाद एक कुमा दिखाई दिया जो कि पानी से लबालब भरा हुआ था तुमने कहा था कि यहाँ पर पानी का कोई स्रोत नहीं है अब तुम्हारे पास पानी का स्रोत भी है अगर तुम चाहते हो तो यहाँ पर पौधे लगा सकते हो वह चला गया दोस्तों कोई यह कहानी हमें यह सिखाती है अगर आप परिष्टितियों को दोस देना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आप परिष्टितियों को दोस देते हो कि अगर यहाँ पर ऐसा हो और आपको वह सोर्सेस मिल जाये तो क्या परिष्टितियों को बदल सकते हो इस कहानी में तो यही लगता है कि कुछ लोग सिर्फ परिष्टितियों को दोस्त देना जानते हैं अगर उनके पास उपयुक्त स्रोत हो तो वह परिष्टितियों को नहीं बदल सकते हैं सिर्फ वह ब्लेम करना जानते हैं लेकिन हमें ऐसा नहीं बनना है दोस्तों इस कहानी से यह सिच्छा मिलती है कि हम अगर आप चाहते हो कि परिष्टितियां बदले और आपको अगर उसके लिए उप्यूक्त साधन मिल जाए तो आप अपना एक योगदान तो दे ही सकते हैं और मुझे पूरा भरोसा है कि अगर आपके साथ ऐसी कोई घटना घटी तो होती है आप अपना योगदान जरूर देने यह कहानी आपको अच्छी लगी हो अगर आप चाहते हो कि आपको ऐसी मज़दार कहानियां मिलती रहें तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं दोस्तों मैंने आपका ज्यादा समय खराब नहीं किया और इस मोटिवेशनल स्टोरी को मैंने कम से कम सब्दों में समेटने की कोशिस की है जो कि मैं कर पाया अगर आपके कोई शुजाव हो तो कमेंट के माध्यम से मुझे जरूर बताएं अगर आपको यह मोटिवेशनल स्टोरी अच्छी लगी हो तो इस कहानी को और लोगों से आपके दोस्तों के साथ शेयर करिए और कमेंट